और अपती निवेशक राकेश उनजनवाला समर्थित आकासा एरलाइन उडान भरने की तैयारी में जुद गई है हाली में कमपनी ने 72 बोईंग 737 मैक्स जेट का ओर्डर दिया है अब कमपनी ने इन विमानों को चलाने के लिए सी एफम लीब वन बी इंजन खरीदने की खोशना की है राकेश उनजनवाला की आकासा एर के इस बड़े ओर्डर से ब्लेन बनाने वाली अमेरिकी कमपनी को दुनिया के सबसे प्रॉमिसिंग मार्केट्स में फिर से अपनी पैट बनाने में मदद मिल सकती है क्या हो सकती है विमान की खीमत कमपनी ने एक बयान में कहा कि इस खरीद और सेवाँ के समझोते के साथ आकासा एर के संचालन कि पहले दिन से CFM दौरा एक अभिनव और व्यापक रख रखाव का कारिक्रम होगा दुबाई में चौल रहे एर शो के दौरान CFM के साथ समझोता किया जाएगा इस समझोते में अतरिक्त इंजल और लंबे समय के लिए सेवा शामिल होगी और यह समझोता 4.5 बिलियन डॉलर का होने का अनुमान लगाया जा रहा है जो वर्तमान में भारती मुद्रा में लगबग 33,000 करोण रुपए का बुगा अगले साल तक रान भर सकती है आकासा बोईंग के काल्टरम में मंगलवार को कहा कि आकासा के आदेश जिसे अरबपती निवीशक राकेश जुनजुनवाला का समर्थन प्राप्त है रदी शीला देश है पिछले महिने आकासा एयर के मालिक SNV Aviation ने कहा कि देश के नवींतम अल्टरा लो कॉस्ट करियर के लॉंच करने के लिए नागरी गुड्यन मंत्राले से प्रारम्भि मंजूरी मिलने के बाद अगले साल उडान शुरू करने की उमीद जताई जा रही है